ये जो रोग है ये कितने क्या है, इसकी टकावारी क्या है?
जनरल पॉपुलेशन में देखें तो इसका percentage would be less than 1% population में, पर जनरल अगर आप एक कंसंट्रेशन देखें तो काफ़ी पेशेंट हो जाते हैं, मतलब 10,000 में एक को होने के चांसेस रहते हैं ये डिजीज़।
कुछ इसकी पूरा उपचार है?
उपचार डेफिनेटली है, अगर टाइमली डायग्नोज होता है तो डिजीज़ को हम 100% कंट्रोल कर सकते हैं। क्योर की गारंटी हम अभी भी नहीं दे सकते, उसके लिए आगे ट्रीटमेंट डिजीज़ेस नई वाले नई मेडिसिन इसकी बनने के स्टेज में हैं, बट एटलीस्ट अभी के स्टेज में हम इतना बोल सकते हैं कि जब तक प्रॉपर ट्रीटमेंट लिया जाए डिजीज़ 100% कंट्रोल में रह सकती है।
महिला पुरुषों में कुछ ज़्यादा खास?
हाँ, ये डिजीज़ मेल्स में ज़्यादा इफेक्ट करती है। 9:1, 10 में से 9 होंगे तो जेंट्स होगा, एक फीमेल हो सकती है जिसमें ये डिजीज़ हो सकती है।
खास कोई यूनियन बनी हुई है इसकी?
हाँ, इसके लिए अभी जस्ट आज ही हमने फर्स्ट मीटिंग की है। Ankylosing Spondylitis सपोर्टिंग ग्रुप है, Antardhwani करके एनजीओ है, जिसके अंतर्गत हम ये इस पर्टिकुलर डिजीज़ के जितने भी पेशेंट्स हैं उनको सब इकट्ठा करके डॉक्टर्स के साथ हमारे साथ जैसे मीटिंग है और पर्टिकुलर पेशेंट रिलेटेड जो जो प्रॉब्लम्स हैं उनको हम डिस्कस करेंगे और उसका निदान करेंगे।
इलाज कुछ महंगा है या फिर क्या है?
सब तरीके का इलाज है इसके लिए अवेलेबल है, सस्ते से सस्ते से महंगे महंगे भी, मतलब 1-1 लाख रुपए तक के भी इंजेक्शन आते हैं। अब डिपेंड करता है पेशेंट किस स्टेज में है, उनको किस टाइप की तकलीफ़ें हैं और उसके अकॉर्डिंगली आगे का ट्रीटमेंट प्लान आउट करना पड़ता है।
ज़्यादातर तकलीफें क्या होती है पेशेंट को इस
इसमें मेनली शुरुआत जो होती है कमर दर्द से होती है, जो कि रात के टाइम पे सबसे ज़्यादा होता है और सुबह उठे तो शरीर पूरा जकड़ा हुआ रहता है। और दूसरा पैरों के जोड़ों को ये ज़्यादा इफेक्ट करता है। हाथ के जोड़ जो होते हैं वो बाकी गठिया जो दूसरे टाइप के होते हैं उनमें इन्वॉल्व होता है, बट Ankylosing Spondylitis में कमर दर्द और पैरों के जोड़ों का दर्द, ये मेन फीचर रहता है।
योगा और एक्सरसाइज का क्या बेनिफिट मिलता है इससे?
बहुत बेनिफिट है। बीमारी से ज़्यादा मैं इसमें योगा और एक्सरसाइज को ज़्यादा इसमें इम्पोर्टेंस देती हूँ। अगर आप रेगुलर एक्सरसाइज करते हैं तो मॉर्निंग स्टिफनेस और जो जॉइंट में डैमेज होता है, अंदर जो फ्लेक्सिबिलिटी में जो बॉडी स्टिफ हो जाती है, वो सबको मेंटेन करने के लिए योगा और एक्सरसाइज का बहुत बड़ा रोल है। दवाई एक हद तक अंदर की सूजन कम करेगी, पर मूवमेंट तो करना ही पड़ेगा, उसके लिए एक्सरसाइज करना बहुत ज़रूरी है।